Hello everyone, welcome back to the Saamajik Guru channel. आज हम करने जा रहे हैं class 9th के सोशल स्टडीज की कॉम्पिटेंसी एनहेंसमेंट प्लान की वीकली प्रैक्टिस शीट नंबर 10। तो वीडियो को स्टार्ट करते हैं, बट उससे पहले अगर चैनल पे नए आए हैं तो चैनल को फटाफट से सब्सक्राइब कर दो, क्योंकि यहाँ पर इस तरीके का हेल्पफुल कंटेंट अपलोड होता रहता है। तो चलिए बिना देरी किए सॉल्यूशन स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन जो हमसे पूछा गया है वो है one of the main ideal of the Indian national movement was to achieve Swaraj. तो इंडियन नेशनल मूवमेंट जो हुआ था उसका एक मेन मोटिव जो था, ठीक है, उद्देश्य क्या था, स्वराज्य प्राप्त करना। तो संविधान निर्माता ने भारतीय संविधान में ये जो आइडियल है इसको किस तरीके से शामिल किया, ठीक है, by decentralising the power between the centre and the states. ठीक है, तो जो पावर है वो एक हाथों में नहीं दिया गया, बल्कि उसको जो है कुछ पावर जो है वो स्टेट को दी गई, कुछ पावर जो है वो सेंट्रल गवर्नमेंट को दी गई। ठीक है, and implementing local self governance, और लोकल सेल्फ गवर्नेंस जो है उसको भी इम्प्लीमेंट किया गया। ठीक है, पंचायती राज सिस्टम तक जो है पावर जो है वो डिस्ट्रीब्यूट किया गया। ठीक है, तो सेकेंड ऑप्शन जो है वो करेक्ट है। इसके बाद बेटा क्वेश्चन नंबर 2 है, in the Indian constitution the preamble is included at the beginning of the constitution. ठीक है, तो जो कॉन्स्टिट्यूशन के स्टार्टिंग में ही जो है प्रियम्बल यानी कि प्रस्तावना होता है, in which the basic principle of the Indian system of governance are indicated and its basic ideals are outlined. तो जिसमें जो है गवर्नेंस के लिए बेसिक प्रिंसिपल जो है वो क्या है वो इसमें जो है वो बताया जाता है। Among the following ideal state which ideal of the Indian national movement is enshrined in the preamble. तो इंडियन नेशनल मूवमेंट का कौन सा जो आइडियल है वो जो है वो प्रियम्बल में जो है वो शो किया गया है इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन के। तो आंसर है इसका लिबर्टी, इक्वालिटी एंड फ्रेटर्निटी, ठीक, यानी कि आजादी, समानता अतः भाईचारा। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखते हैं। The teacher while teaching the history of the Indian national movement to the student in the class explained that the maker of the Indian constitution was inspired by the constitution of different countries. तो टीचर जो है जब इंडियन नेशनल मूवमेंट के बारे में पढ़ा रहे थे तो उन्होंने बताया कि जो हमारे जो मतलब कि बेसिकली जो संविधान निर्माता थे वो काफी ज्यादा काफी अलग अलग तरीके के कॉन्स्टिट्यूशन से जो है वो प्रभावित थे, अलग अलग कंट्रीज के कॉन्स्टिट्यूशन से प्रभावित थे, और उन्होंने काफी सारे आइडियल्स जो है वो इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में जो है वो शामिल किया गया, जैसे कि directive principles of state policy, ठीक है, which aim at establishing economic and social democracy, जिसका एम जो है वो बेसिकली जो है वो क्या है कि इकोनॉमिक और सोशल डेमोक्रेसी एस्टैब्लिश करना कंट्री में। ठीक है, can you tell by inspiring from which country these principles were included in the constitution. तो बेसिकली ओवरऑल क्वेश्चन क्या है यहाँ पर कि कौन सी कंट्री से directive principle of state policy जो है वो ली गई है। ठीक है, तो ये कहाँ से ली गई है, आयरलैंड से। ठीक है, तो फोर्थ ऑप्शन जो है वो करेक्ट है, आयरलैंड।
इसके बाद बेटा अगला क्वेश्चन है, the constitution is the basic source of rules governing the administration. तो कॉन्स्टिट्यूशन जो है वो बेसिकली रूल जो है वो प्रोवाइड करता है, है ना, जिसके थ्रू जो है कोई कंट्री का प्रशासन जो है वो चलता है और गवर्नेंस होता है कंट्री का। The constitution define the relationship of the various organ of the government with each other and with the citizen. At the same time it also restrict the misuse of power by the government. तो ये जो है वो किस तरीके से कोई ऑर्गन जो है वो काम करेगी उसके बारे में बताता है, ठीक है। इसके अलावा जो है सिटीजन को क्या क्या राइट्स है, सिटीजन की क्या क्या ड्यूटीज है, इन सब के बारे में बताता है। तो आप बताइए कि इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन को ड्राफ्ट करने में कितना टाइम लगा? तो 2 साल 11 महीने और 18 दिन का समय लगा था, ठीक है। तो फर्स्ट ऑप्शन करेक्ट है, 2 साल 11 महीने और 18 दिन। क्वेश्चन नंबर 5 है, analyse the given picture carefully. तो पिक्चर जो है आपको दिया गया है उसको ध्यान से देखिए and state which feature of the Indian constitution is depicted in it. तो कौन सा जो है वो बेसिकली यहाँ पे फीचर जो है वो दिखाया गया है। तो यहाँ पर जो है वो दिखाया गया है, देखो अलग अलग धर्म के लोग हैं, सब हाथ पकड़ के खड़े हैं, है ना। तो बेसिकली यहाँ पे नेशनल यूनिटी एंड इंटीग्रिटी को दिखाया गया है, ठीक है, यानी कि राष्ट्रीय एकता अतः अखंडता को दर्शाया गया है। इसके बाद बेटा अगला क्वेश्चन है, look carefully at the shaded state in the given map of India, ठीक है। The British establish the first tea garden here. तो सबसे पहला टी गार्डन जो है वो यहाँ पर एस्टैब्लिश किया गया था 1852 में। तो कौन सा स्टेट है ये? असम, ठीक है। तो सेकंड ऑप्शन करेक्ट है, असम। इसके बाद बेटा क्वेश्चन नंबर 7 है, the building seen in the picture is located in Delhi. तो ये दिल्ली में जो है, जो पिक्चर आपको दिखाया गया है ये दिल्ली में है। Where the elected representative of the people makes law for the welfare of the citizen. तो यहाँ पर जो है कानून बनाया जाता है लोगों की भलाई के लिए, देश के लिए कानून बनाया जाता है, है ना। आइडेंटिफाई the building, तो ये बिल्डिंग जो है वो कौन सी है? पार्लियामेंट हाउस, ठीक है, यानी कि संसद भवन। इसके बाद बेटा अगला क्वेश्चन जो है वो क्या है, analyse the following statement and tell which statement is correct. तो कौन सा स्टेटमेंट जो है वो करेक्ट है वो हमने बताना है, ठीक है। Due to commercialization of agriculture, farmers started growing crops such as wheat, cotton, oil seed, sugarcane and jute. तो ये बिल्कुल सही है, है ना। तो कमर्शियलाइजेशन की वजह से, ठीक है, व्यापारीकरण हो गया था एग्रीकल्चर का, जिसकी वजह से लोगों ने जो है वो बेसिकली किसानों ने जो है वो क्या, कनक, कपास, तेल के बीज, गन्ना, जूट, ये सब उगाना शुरू कर दिया था। A revolt broke in Champaran Bihar against indigo cultivation. तो नील की खेती के खिलाफ जो है वो बिहार में एक विद्रोह जो है वो फूट पड़ा था, ठीक है। तो दोनों ही स्टेटमेंट जो है वो करेक्ट है, तो सेकंड ऑप्शन जो है वो हमारा करेक्ट है, ठीक है। सेकंड ऑप्शन कथन उड़ा ते एड़ा दोनों ही सही हैं। इसके बाद बेटा क्वेश्चन नंबर 9 है, the picture shown is of a martyr of the first war of independence in 1857 AD, ठीक है। तो सबसे पहले शहीद थे जो कि 1857 AD में जो पहले जो मतलब कि वॉर हुई थी इंडिपेंडेंस को लेकर, ठीक है। Revolt of 1857 AD started from Barrackpore when he refused to use fat cartridges. तो इन्होंने जो है जो चर्बी वाले जो कार्ट्रिजेस थे उसको जो है यूज करने से मना कर दिया था। क्या आप इनका नाम बता सकते हैं? तो इनका नाम है मंगल पांडे, ठीक है।
फोर्थ ऑप्शन करेक्ट है, मंगल पांडे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, today is the age of computer. तो कंप्यूटर का युग है, मोबाइल इंटरनेट का युग है, है ना, तो जिसकी वजह से जो है वो क्या होता है, यहाँ पर इंफॉर्मेशन और कम्युनिकेशन जो है वो काफी स्पीडली जो है वो मतलब कि डेवलप हो रहा है। Indian banks have provided very modern facility to the customer, और इंडियन बैंक्स जो है वो कस्टमर को काफी अच्छी अच्छी फैसिलिटीज जो है वो प्रोवाइड करा रहे हैं। Among the following facilities state which facility is not provided by the bank. तो अब आपने बताना है कि कौन सी फैसिलिटी जो है वो बैंक प्रोवाइड नहीं करता, ठीक है। तो नेफ्ट तो होता है बैंक के थ्रू, आरटीजीएस भी जो है वो मतलब कि बैंक हमें प्रोवाइड कराता है, ठीक है, ये फैसिलिटी प्रोवाइड कराता है, इंटरनेट बैंकिंग भी कराता है, बट वीजा नहीं बनवाता है ना, वीजा की फैसिलिटी जो है वो बैंक हमें नहीं देता, ठीक है। तो फोर्थ ऑप्शन जो है वो करेक्ट है। अगला क्वेश्चन है, the Reserve Bank of India as a central bank of India controls the currency and credit system of the country. तो रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया जो है वो बेसिकली बैंकों का बैंक होता है, है ना, सेंट्रल बैंक है, और ये जो है वो करेंसी को कंट्रोल करता है, क्रेडिट सिस्टम को कंट्रोल करता है और बहुत सारी चीजें करता है ताकि इकोनॉमिक ग्रोथ जो है वो हो सके। Which of the following important function does the Reserve Bank of India perform? तो रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया जो है इनमें से कौन सा काम करता है वो आपने बताना है, ठीक है। Management and issuance of currency note, currency note जारी करता है, उसको मैनेज करता है, बिल्कुल सही है, है ना। बैंकर ऑफ बैंक्स, बैंकों का बैंक है, ठीक है। इसके बाद है custody of international monetary reserve in the country, जो इंटरनेशनल मुद्रा होती है, है ना, उसका भंडार जो है ये अपने पास रखता है। तो ये सारे ही जो है वो सही है, तो आंसर हो जाएगा ऑल ऑफ the above, यानी कि उपरोक्त सारे। क्वेश्चन नंबर 12 है, how do taxes contribute to the economic stability of a country. तो टैक्स जो है वो किसी भी कंट्री की स्थिरता के लिए, इकोनॉमिक स्टेबिलिटी के लिए किस तरीके से जो है वो सहयोग देते हैं। टैक्स जो है वो गवर्नमेंट को रेवेन्यू देता है, बिल्कुल सही है। This money is use for the development of the country, इस पैसे का उपयोग जो है वो कंट्री के विकास में यूज किया जाता है। गवर्नमेंट जो है बहुत सारे स्कीम्स निकालती है लोगों की भलाई के लिए जिसमें कि इस पैसे का इस्तेमाल किया जाता है। तो आंसर क्या है, ऑल ऑफ these, ठीक है, ऑल ऑफ the above, यानी कि उपरोक्त सारे, ठीक है। फोर्थ ऑप्शन जो है वो करेक्ट है। क्वेश्चन नंबर 13 देखते हैं, Gurleen tells her younger brother that last week their teacher took them on a tour to a famous national park in Gujarat. तो गुरलीन जो है वो अपने भाई को बता रही है कि उनकी जो टीचर है वो उन्हें एक नेशनल पार्क में लेके गई जो कि गुजरात में है, ठीक है। Where they saw many lion and leopards, जहाँ पे उन्होंने काफी सारे शेर और लेपर्ड देखे। तो आप बता सकते हैं कि गुरलीन जो है वो किस नेशनल पार्क के बारे में बात कर रही है, तो ये गिर नेशनल पार्क के बारे में बात कर रही है, ठीक है। सेकंड ऑप्शन करेक्ट है, Gir national park. Question number 14 है, examine the shaded area in the map of India and tell what type of vegetation is found here. तो यहाँ पे किस तरीके की जो है वेजिटेशन पाई जाती है, माउंटेनियस वेजिटेशन, ठीक है, यानी कि पर्वतीय वनस्पति। फोर्थ ऑप्शन करेक्ट है।
इसके बाद अगला क्वेश्चन है, why is forest conservation important for biodiversity. तो बायोडाइवर्सिटी के लिए जो है फॉरेस्ट का बचाव जो है वो क्यों जरूरी है वो बताना है आपने, ठीक है। तो फॉरेस्ट जो है वो इंसानों की काफी सारी मतलब कि नीड्स यानी जरूरतों को पूरा करता है। ये इसके अलावा जो वाइल्ड लाइफ है, ठीक है, उनको घर प्रदान करता है। फॉरेस्ट जो है वो एनवायरनमेंट का बैलेंस मेंटेन करके रखता है। तो आंसर हो जाएगा ऑल ऑफ the above, ठीक है, यानी कि उपरोक्त सारे। तो बच्चों ये वीडियो हो जाती है हमारी यहीं पे खत्म। इनकेस आपको कोई भी डाउट है तो आप कमेंट सेक्शन में क्वेश्चन कीजिए, आपको रिप्लाई करने की पूरी कोशिश करूंगी। Thank you very much and all the best for your test. Bye bye.